हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। प्यारे बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग exercise 3A का Question Number 26 और 27 सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर देखो हमसे बोला जा रहा है कि आपको ग्राफ बना करके, जैसे आपने पहले वाले क्वेश्चन में बनाया था वैसे ही आपको सेम ग्राफ बनाना है दोनों इक्वेशन के लिए, और ये शो करना है कि इनका जो है ना कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। ये जो हमारे दोनों इक्वेशन है इनका एक भी सॉल्यूशन नहीं है, तो ये कैसे प्रूफ हो सकता है? तो देखो, जब हमने Question Number 21 तक के क्वेश्चन सॉल्व किए थे 1 से लेकर के, तो हमने देखा था कि जो हमारा ग्राफ था ना उसमें कुछ इस तरीके से लाइन बनता था, इस तरीके से लाइन बनता था, यानी कि एक जगह पर दोनों लाइन आपस को इंटरसेक्ट करते थे और जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करते हैं वही पॉइंट हमारा सॉल्यूशन कहलाता है। उसी तरीके से 22 से 25 में हमने क्या देखा था कि पहले वाले लाइन के ऊपर ही दूसरा वाला लाइन चलता था, दोनों कोइंसाइड होते थे, तो एक दूसरे के ऊपर चल रहे हैं, यानी कि हर पॉइंट जो होगा वो उसका सॉल्यूशन होगा, और इसी के लिए हम लोग उसको इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन कहते थे। यहाँ पर हमारे पास बोल रहा है कि एक भी सॉल्यूशन नहीं निकले, तो ऐसा कंडीशन कब हो सकता है? ऐसा कंडीशन तभी होगा जब हमारा पहला लाइन ऐसे जाए और दूसरा उसके एकदम पैरेलल हो। पैरेलल मतलब कि दोनों एकदम सीधी रास्ता में चलते रहें, कभी भी एक दूसरे से इंटरसेक्ट ना करें, तब जाकर के दोनों लाइन जो होंगे उनका एक भी सॉल्यूशन नहीं निकलेगा। किसी भी तरीके से जा सकता है, जरूरी नहीं कि मैंने ऐसे बनाया तो ऐसे ही जाए, ऐसे भी दोनों पैरेलल हो सकते हैं, किसी भी एंगल में हो सकते हैं, बस दोनों लाइन अगर पैरेलल है दोनों इक्वेशन के तो समझ जाना कि उनका एक भी सॉल्यूशन नहीं है। तो आइए सॉल्व करके देखते हैं कि इनके कितने सॉल्यूशन हैं, यानी कि इसका जो सॉल्यूशन क्या है अपने को निकालना है कि ये पैरेलल है या नहीं है, ये देखना है। अगर पैरेलल निकल गया तो हमारा आंसर सही है, क्योंकि हमको केवल शो करने के लिए बोला है ना, प्रूव करने के लिए नहीं बोला है, तो हमारा पैरेलल निकलना ही चाहिए, अगर नहीं निकला तो गलत हो जाएगा। बाकी मैंने जो प्रीवियस वीडियोस बनाए हैं या जो मैं आगे की वीडियोस बनाऊंगा ना, सारी वीडियोस का लिंक हमेशा की तरह कहाँ मिलेगा, बिल्कुल सही बताया आपने, ऊपर आई बटन में मिलेगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, और मेरे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए इसे सॉल्व करा जाए। तो ये मैंने दोनों इक्वेशन ले लिया है 26 वाले। पहले वाले के सॉल्यूशन निकालते हैं। फर्स्ट में x minus two y equal to अगर सिक्स है तो अगर मुझे x की वैल्यू निकालनी रहेगी तो टू वाई को मैं इधर ट्रांसफर कर दूंगा, तो x equal to हो जाएगा हमारा सिक्स प्लस में टू वाई, क्योंकि इधर माइनस में था, इधर आकर प्लस में हो जाएगा। अब अगर मैं y की वैल्यू देखो, अगर प्लस वाला नंबर लेता हूँ ना, कोई भी अगर मैं प्लस वाला नंबर लूँ या जीरो लूँ तो मेरा x का वैल्यू बड़ा से निकल करके आ जाएगा। जैसे अगर मैं वन लेता हूँ तो टू वन जा टू हो जाएगा और सिक्स और टू मेरा एट आ जाएगा। तो जानते हो ना मैं ज़्यादा बड़ा नंबर नहीं निकालता, हम लोग करेंगे इसको छोटा। छोटा करने के लिए क्या करना पड़ेगा, y का वैल्यू माइनस में लेना पड़ेगा। तो आप लोग एग्जाम में इस तरीके से लिखोगे कि if y equal to minus one, अगर y का वैल्यू माइनस वन है तो x इक्वल टू कितना हो जाएगा, सिक्स प्लस में टू मल्टीप्लाई माइनस वन, और ये हो जाएगा टू वन जा टू, तो सिक्स माइनस में टू हो जाएगा क्योंकि प्लस और माइनस माइनस का होता है, और ये हमारा x का वैल्यू फोर हो जाएगा। तो y का वैल्यू जब हमने माइनस का वन लिया तो x का वैल्यू जो था वो फोर आ गया। उसी तरीके से बाकी चीज़ों को मैं निकाल ले रहा हूँ, मैं माइंड में ही यहाँ पर सॉल्व करूँगा, ओरली सॉल्व करूँगा, आप लोग एग्जाम में फिर उसको डिटेल में लिख करके इस तरीके से सॉल्व करना। जैसे मान लो अगर मैं माइनस टू लेता हूँ तो ये मेरा माइनस फोर हो जाएगा और सिक्स में से फोर माइनस होगा तो मेरा प्लस का टू आएगा, क्योंकि बड़ा नंबर तो प्लस में है ना। तो यहाँ पर y की जगह पर अगर माइनस टू ले रहा हूँ तो x का वैल्यू मेरा प्लस का टू आ रहा है। अगर मैं यहाँ पर माइनस थ्री लेता हूँ, ठीक है, तो ये मेरा कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, माइनस और प्लस माइनस सिक्स, तो प्लस सिक्स और minus six equal to zero होता है, तो y का वैल्यू माइनस थ्री लेने पर x का वैल्यू मेरा जीरो आ गया। तो इस तरीके से हमारा पहला वाला इक्वेशन पूरा आ गया। इनका आप लोग नाम दे दो इन कोऑर्डिनेट्स के, जैसे फोर को हम लोग फोर एंड माइनस वन को ए दे देते हैं, सेकेंड वाले को बी दे देते हैं हमेशा की तरह टू एंड माइनस टू, और लास्ट वाले को C zero and minus three हो जाएगा। अब इसके हम लोग सॉल्यूशन निकालते हैं, यानी कि सेकेंड वाला जो हमारा इक्वेशन है उसका। सेकेंड वाले में हमारे पास दिया हुआ है थ्री एक्स माइनस में six y equal to zero, ठीक है। हम लोग यहाँ पर से आ, क्या कर सकते हैं इसको आसान करने के लिए, वैसे तो अगर मैं कॉमन ले लूँ तो आसान हो ही जाएगा, लेकिन मैं उस टाइप से सॉल्व नहीं करना चाहता हूँ। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि अगर अपन अलग अलग भी सॉल्व करें ना तो सेम ही आंसर आएगा। मैं एक बार क्वेश्चन मिलाना चाहूँगा, x minus two y equal to six यही क्वेश्चन है, ठीक है। Three x minus six y equal to zero, हाँ ठीक है, मैंने सही क्वेश्चन उतारा है, गलत नहीं उतारा है। अब हम लोग सॉल्व करते हैं। अगर मैं एक्स की वैल्यू निकालूंगा तो इसको इधर ट्रांसफर करूंगा, तो पहले तो मेरा एक्स इक्वल टू हो जाएगा सिक्स वाई इधर माइनस में, इधर जाकर के सिक्स वाई प्लस में हो जाएगा, और ये थ्री जो मल्टीप्लाई में था एक्स के साथ वो इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा। अब अगर मैं y का वैल्यू कुछ लेता हूँ, जैसे y इक्वल टू अगर मैं वन ले लूँ तो सिक्स वन या सिक्स हो जाएगा। अगर मैं जीरो लेता हूँ तो पूरा मेरा जीरो हो जाएगा। देखो अगर y इक्वल टू मैं जीरो लेता हूँ तो x इक्वल टू हो जाएगा six into zero divide by three equal to zero by three, और जीरो को किसी भी नंबर से डिवाइड दो तो जीरो आ जाता है। तो अगर मैं x की वैल्यू सॉरी y की वैल्यू जीरो लिया तो x का वैल्यू भी जीरो हो गया, तो अच्छी बात है, दोनों में जीरो जीरो पहली बार आया है, एकदम ओरिजिन पॉइंट पर आएगा ये। उसके बाद अगर मैं यहाँ पर वन लेता हूँ तो सिक्स वन या सिक्स हो जाएगा, और फिर सिक्स को थ्री से डिवाइड देंगे तो टू आ जाएगा, तो y का वैल्यू वन लेने पर x का वैल्यू टू आ गया, तो ये भी अच्छा चलेगा। अगर मैं यहाँ पर टू लेता हूँ तो मेरा सिक्स टू या ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व को थ्री से डिवाइड देंगे तो हमारा फोर आ जाएगा, तो वो ले लेते हैं। Y का वैल्यू हमने अगर टू लिया, सॉरी वाई का वैल्यू लिया था ना, हाँ वाई का वैल्यू अगर मैंने टू लिया था तो जो एक्स का वैल्यू है वो मेरा फोर आ गया था। इस तरीके से हमारे पास इसके कोऑर्डिनेट्स मिल गए, इनका भी आप लोग नाम दे सकते हो, जैसे ए बी सी हो गया ना तो पी क्यू आर दे दो नाम। पी हमारे पास जीरो एंड जीरो है, क्यू हमारे पास टू एंड वन है, और आर हमारे पास फोर एंड टू है। देखना हमारा जो दोनों से हम लोग जब लाइन बनाएंगे ना ग्राफ पेपर में तो एकदम पैरेलल लाइन बनेगा। आइए बनाते हैं। तो ये हमने एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना लिया है। आपको पता ही होगा कि ये वाला लाइन हमारा एक्स का होता है, ये वाई का होता है। राइट साइड में प्लस, लेफ्ट साइड में माइनस, ऊपर में प्लस, नीचे में माइनस, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इनको प्लॉट करेंगे, फोर एंड माइनस वन। तो हमारा प्लस का फोर कहाँ पर होगा एक्स के लिए, ये वाला होगा। पहला वाला जो होता है वो एक्स के लिए होता है, सेकंड वाला वाई के लिए होता है। तो ये हमारा फोर प्लस वाला हो गया और वाई के लिए माइनस वन नीचे में आएगा, ये वाला वाई के लिए माइनस वन है, तो इसके नीचे यहाँ पर जो लाइन होगा हमारा, ये जो पॉइंट होगा ये वाई के लिए माइनस वन और एक्स के लिए जो होगा फोर होगा। इसे हम लोग नाम भी देते हैं फोर एंड माइनस वन, जो कि ए के लिए है। बी में टू एंड माइनस टू है, यानी कि एक्स के लिए टू यहाँ पर आ जाएगा और वाई के लिए माइनस का टू कहाँ पर आएगा भाई, यहाँ पर आएगा। देखो ये वाला पॉइंट, तो ये पॉइंट हमारा टू एंड माइनस टू हो गया जो कि बी के लिए है। सी के लिए फोर एंड टू है, एक्स के लिए फोर, ठीक है, और वाई के लिए टू कहाँ पर जाएगा, तो y के लिए टू, लेकिन मेरे को अच्छा सॉरी यार गड़बड़ लग रहा है तभी तो मैंने इसको देख लिया, जीरो एंड माइनस थ्री गड़बड़ इसलिए लग रहा था ना क्योंकि ये फिर मेरा लाइन टेढ़ा हो जाता है और लाइन टेढ़ा हो रहा है यानी कि कुछ गड़बड़ हो रहा है, क्योंकि Linear Equation में लाइन सीधे होते हैं, ठीक है। तो zero and minus three C के लिए है, तो x के लिए जीरो यहीं पर रहेगा, y के लिए माइनस थ्री हमारा कहाँ पर चल जाएगा, नीचे में आ जाएगा यहाँ पर। ये जो पॉइंट होगा ये हो जाएगा हमारा जीरो एंड माइनस थ्री, जिसका नाम हम लोग दे देंगे सी। अब इन तीनों पॉइंट्स को आप लोग मिला दो, ठीक है।
तो हमारा जो लाइन है कुछ इस तरीके से बनेगा। अब दूसरे जो पॉइंट पी क्यू आर है उनको हम लोग प्लॉट करेंगे। पी हमारा जीरो एंड जीरो है तो जीरो एक्स के लिए यहीं पर रहता है और वाई के लिए भी जीरो यहाँ पर रहता है। इसको ओरिजिन पॉइंट भी कहते हैं। ये हमारा जीरो एंड जीरो कहलाता है। तो मैं कहाँ पर लिख दूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ जीरो जीरो, जो कि पी के लिए है। क्यू हमारे पास टू एंड वन है तो एक्स के लिए टू यहाँ पर हो गया और वाई के लिए वन यहाँ पर हो गया, तो ये पॉइंट हमारा टू एंड वन हो जाएगा जो कि है क्यू के लिए। फिर आर हमारे पास फोर एंड टू है, एक्स के लिए फोर यहाँ पर और वाई के लिए प्लस वाला टू, देखो दोनों प्लस प्लस में ना, तो प्लस वाला इधर आएगा एक्स के लिए और वाई के लिए ऊपर जाएगा, तो ये वाला पॉइंट हमारा फोर एंड टू हो जाएगा जो कि आर के लिए है। इन तीनों पॉइंट्स को मिला दो और देखो दोनों लाइन हमारे एकदम सीधे जाएंगे, एकदम पैरेलल जा रहे होंगे। आप लोग चाहो तो लाइन को थोड़ा सा आगे पीछे बड़ा भी करके चेक कर सकते हो, ऐसे कर सकते हो, ठीक है। तो अब दिख रहा है ना दोनों लाइन आपस में एकदम पैरेलल है, तो सिंपल स्टेटमेंट लिख देना कि both the line are parallel so there are no solution for these equations, यानी कि जो हमारे इक्वेशंस दिए हुए हैं, सिस्टम ऑफ इक्वेशन जो दिए हुए हैं, इनका कोई भी सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा question number sixteen sorry twenty six solve होता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि अगर लाइन पैरेलल जा रहे हैं इसका मतलब उनका कोई भी सॉल्यूशन नहीं है, अगर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं तब वहाँ पर सॉल्यूशन बनता है। तो हमको पैरेलल ही निकालना भी है क्योंकि उसमें इसमें बोला ही गया था कि आपको शो करना है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगर कुछ भी इसमें डाउट हो आप लोग के दिमाग में ना तो इंस्टाग्राम या टेलीग्राम के थ्रू हमसे पूछिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए। तो ये रहा हमारा ट्वेंटी सेवन्थ नंबर का क्वेश्चन। यहाँ पर ये दोनों इक्वेशन दिए हुए हैं, चलिए सॉल्व किया जाए। सबसे पहले पहले वाले इक्वेशन को सॉल्व करते हैं जहाँ पर हमें two x plus three y equal to four दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ से अगर मैं एक्स की वैल्यू निकालना चाहूँगा तो सबको ट्रांसफर करूँगा तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा फोर माइनस में थ्री वाई और डिवाइड बाई में ये टू हो जाएगा। अब अगर मैं यहाँ पर जीरो रखता हूँ वाई की वैल्यू तो ये हमारा पूरा जीरो हो जाएगा। फिर फोर में से जीरो माइनस होकर के फोर आ जाएगा ऊपर में, नीचे में टू हो गया, तो फोर को टू से डिवाइड देंगे तो टू आ जाएगा। तो वाई की वैल्यू जीरो रखने पर एक्स की वैल्यू टू आ गई। अगर मैं यहाँ पर वन रखता हूँ तो थ्री वन या थ्री हो जाएगा, फोर से थ्री माइनस होकर के वन आएगा और वन बाई टू कट नहीं होगा तो मैं वन नहीं रखता। अगर मैं टू रखूँगा तो मेरा यहाँ पर थ्री टू या सिक्स हो जाएगा, सिक्स में से फोर माइनस होकर के टू आ जाएगा, लेकिन बड़े लो नंबर में माइनस की साइन लग जाएगी ना, तो माइनस का टू आ जाएगा इस तरीके से, और minus two divide by two equal to minus one हो जाएगा। तो बिल्कुल यहाँ पर टू रखा जा सकता है, तो हमारा आंसर जो है एक्स का वो माइनस वन होगा। अगर मैं थ्री रखूँ तो थ्री थ्री से नाइन हो जाएगा, तो वो मज़ा नहीं आएगा क्योंकि मेरा फिर वो टू से डिवाइड नहीं होगा, ठीक है, फोर से माइनस करने के बाद भी। तो अब मैं फोर अगर रखता हूँ तो थ्री फोर या ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व में से फोर माइनस हुआ तो एट आ जाएगा और माइनस का एट आएगा। हाँ तो ये हो सकता है। अगर मैं यहाँ पर वाई की वैल्यू फोर रखूँ देखो तो ये हो जाएगा थ्री फोर या ट्वेल्व माइनस का ट्वेल्व और प्लस का फोर इक्वल टू माइनस का एट हो जाएगा और minus eight by two equal to minus का फोर होता है। तो यहाँ पर अगर मैंने इसका प्लस का फोर रखा है तो एक्स का वैल्यू माइनस का फोर आ रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास कोऑर्डिनेट्स मिल गए, इनका नाम ले लो आप लोग, ए बी सी कर दो, टू जीरो, बी में माइनस वन एंड टू और सी में हमारे पास माइनस फोर एंड प्लस का फोर। अब हम लोग दूसरा जो इक्वेशन है उसके सॉल्यूशन निकालते हैं जो कि है four x plus six y और इक्वल टू ट्वेल्व। इसको आप चाहो तो थोड़ा सा छोटा कर सकते हो, लेकिन कई बार टीचर उसको गलत मत मान ले, इसलिए मैं नहीं करता हूँ, क्योंकि आप बुक में कहीं पर भी वैसा कॉमन लेकर के नहीं दिया हुआ है। बाकी आप अगर चाहो तो यहाँ पर से कॉमन लोगे ना टू टू टू, तो उसको ट्रांसफर करके आप इसको और छोटा कर सकते हो। कैसे करोगे देखो, यहाँ पर से अगर मैं टू कॉमन ले लेता हूँ तो ये मेरा बन जाएगा टू एक्स प्लस में थ्री वाई, इक्वल के उस साइड में ट्वेल्व है, है ना। अब अगर मैं टू को इधर ट्रांसफर कर दूँ तो two x plus three y, ये टू इधर जाकर के डिवाइड में हो जाएगा, तो ट्वेल्व से टू डिवाइड होकर के मेरा सिक्स आ जाएगा। तो इस तरीके से हमारा इक्वेशन बन सकता है। इससे काम आसान हो जाएगा क्योंकि हमको फिर सॉल्व जो है थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर दिमाग लगा रहे हैं ना, तो जितना बड़ा नंबर रहता है उतना ही थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लगता है, छोटा नंबर रहेगा तो जल्दी सॉल्व हो जाएगा। तो ये ट्रिक भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो, लेकिन एक बार टीचर से कंसल्ट कर लेना। वैसे मेरे हिसाब से तो सही है, गलत नहीं होना चाहिए। अब अगर मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा सिक्स माइनस में थ्री वाई और डिवाइड बाई में टू, ठीक है। पिछले बार four minus three y divide by two था, इस बार six minus three y divide by two हो गया है। अगर मैं यहाँ पर जीरो रखता हूँ तो सिक्स बाई टू बचेगा मेरे पास, जिसका आंसर थ्री आ जाएगा। तो बिल्कुल रखा जा सकता है, वाई का वैल्यू जीरो रखेंगे तो एक्स का वैल्यू थ्री आ रहा है। अगर वन रखता हूँ तो थ्री वन या थ्री हो जाएगा, सिक्स में से थ्री माइनस होगा तो थ्री आएगा, थ्री टू से डिवाइड नहीं होता तो वन नहीं रखेंगे। अगर टू रखता हूँ तो थ्री टू या सिक्स हो जाएगा, सिक्स में से सिक्स माइनस होकर के हमारा जीरो आ जाएगा और zero divide by two equal to zero होता है। तो बिल्कुल मैं यहाँ पर टू रख सकता हूँ, वाई का वैल्यू टू रखने से एक्स का वैल्यू जीरो हो गया था। और थ्री रखूँगा तो नाइन बनेगा, वो मज़ा नहीं आएगा। फोर रखता हूँ तो थ्री फोर या ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व में से सिक्स माइनस होगा तो हमारा सिक्स तो आएगा, लेकिन बड़े वाला नंबर ट्वेल्व जो है वो माइनस में हो जाएगा, है ना, यहाँ पर माइनस साइन है तो इसीलिए minus six by two equal to minus three हो जाएगा एक्स की वैल्यू। जब मैं वाई का वैल्यू फोर रख रहा हूँ तब एक्स का वैल्यू जो है वो माइनस थ्री हो रहा है। इनका नाम भी आपको दे दो P three and zero, Q zero and two है, और जो आर है वो माइनस थ्री एंड फोर है। चलिए अब जल्दी से इन पॉइंट्स को, है ना, इन कोऑर्डिनेट्स को हम लोग जल्दी से ग्राफ पेपर में प्लॉट करके दोनों को पैरेलल शो करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना लिया है। अब हम लोग जल्दी से प्लॉट करेंगे। तो पहले ए जो है वो हमारा टू एंड जीरो है, तो एक्स के लिए टू यहाँ पर रहेगा और वाई के लिए जीरो भी यही पॉइंट कहलाएगा। तो ये हो गया हमारा टू एंड जीरो जिसका नाम ए है, ठीक है, ये वाला पॉइंट। फिर बी में हमारे पास माइनस वन एंड टू है, तो एक्स के लिए माइनस वन यहाँ पर आएगा और वाई के लिए प्लस वाला टू यहाँ पर जाएगा इसके सीधाई में। तो ये हो जाएगा हमारा माइनस वन एंड टू जो कि है बी के लिए। सी वाला हमारे पास माइनस फोर एंड फोर है, तो एक्स के लिए माइनस फोर यहाँ पर हो गया और वाई के लिए प्लस वाला फोर ये फोर के सीधाई में हो जाएगा। तो ये पॉइंट हमारा माइनस फोर और प्लस फोर हो जाएगा जो कि सी के लिए है। तीनों पॉइंट्स को आपस में मिला दीजिए और लाइन बना लीजिए। तो ये मैंने ऐसे रखा, इसको ऐसे किया और एक बड़ा सा लाइन बना दिया, ठीक है। तो ये हमारा पहले वाले इक्वेशन के लिए हो गया। अब दूसरे वाले में थ्री एंड जीरो है, तो यहाँ पर हमारा ये हो जाएगा थ्री एंड जीरो, एक्स के लिए थ्री यही रहेगा। तो एक्चुअल में ना इसको मैं नीचे लिख देता हूँ, इसको थोड़ा सा आप लोग बगल में लिखना ना, एकदम सटा करके मत लिखना। यहाँ पर मैंने सोचा था थ्री एंड जीरो, मैंने ध्यान नहीं दिया था इसलिए मैंने इधर लिख दिया, कोई बात नहीं, हम लोग इसको ऐसे नीचे भी लिख सकते हैं थ्री एंड जीरो जो कि पी के लिए है, ये वाला पॉइंट, ठीक है। क्यू के लिए हमारे पास कितना है, तो जीरो एंड टू है, तो एक्स के लिए जीरो यहीं पर रहेगा, वाई के लिए टू यहाँ पर हो जाएगा। ये वाला जो पॉइंट है ये जीरो एंड टू हो जाएगा क्यू के लिए। आर हमारे पास माइनस थ्री एंड फोर है, तो एक्स के लिए माइनस थ्री यहाँ पर हो गया और वाई के लिए फोर हमारा ये वाला पॉइंट हो गया प्लस वाला, तो ये हो गया हमारा माइनस का थ्री एंड प्लस का फोर जो कि आर के लिए है। अब इन पॉइंट्स को भी आपस में मिलाइए, देखिए आप लोग को लाइन जो एकदम पैरेलल जाएगा, चिपका हुआ जरूर है, चिपका हुआ मतलब कि एकदम सटा हुआ, लेकिन है पैरेलल। तो अगर आप इनको ऐसे मिलाओगे, देखो ये लाइन और ये लाइन आपस में पैरेलल हो गए और पैरेलल हो रहे हैं, इसका मतलब इनका कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। तो इस तरीके से हमारा Question Number 27 भी सॉल्व होता है। एक काम करते हैं, 28 वाला भी इसी वीडियो में कर लेते हैं, फिर 29 थोड़ा सा अलग है, बनेगा ऐसे ही लेकिन थोड़ा सा उसमें अलग काम दिया हुआ है, तो उसके लिए हम लोग एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। आइए 28 वाला क्वेश्चन भी सॉल्व किया जाए।
तो ये रहा हमारा 28 नंबर का क्वेश्चन। पहला इक्वेशन जल्दी से सॉल्व करते हैं। Two x plus y equal to six है, वाई की वैल्यू निकालने के लिए मैं इसको ट्रांसफर कर दूंगा तो y equal to six minus में टू एक्स हो जाएगा। क्यों ट्रांसफर किया मैंने एक्स को इस पर पता है ना, क्योंकि ये हमारा अगर मैं एक्स की वैल्यू निकालता तो टू मेरा फ्रैक्शन में आ जाता, टाइम बर्बाद होता फ्रैक्शन को सॉल्व करने से, इसीलिए मैंने टू एक्स को पूरा ट्रांसफर ही कर दिया, वाई का वैल्यू निकालेंगे। एक्स जगह पर अगर मैं जीरो रखता हूँ तो वाई इक्वल टू मेरा सिक्स आ जाएगा। आ, ले सकता हूँ क्या? नहीं, फालतू में सिक्स नहीं लेते हैं, वैसे ले सकते हैं, सिक्स हमारा वाई एक्सिस में आ सकता है। तो यहाँ पर मैं एक्स का वैल्यू अगर जीरो रखता हूँ तो वाई के लिए मैं सिक्स ले सकता हूँ, ठीक है। हमारे ग्राफ पेपर उतना बड़ा रहता है कि सिक्स तक हम लोग आसानी से प्लॉट कर सकते हैं। उसके बाद अगर यहाँ पर मैं वन रखता हूँ तो टू वन जा टू हो जाएगा, सिक्स में से टू माइनस होगा तो फोर आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू जब मैंने वन रखा तो वाई का वैल्यू फोर आ गया। अगर मैं यहाँ पर टू रखता हूँ तो टू टू जा फोर हो जाएगा, सिक्स में से फोर माइनस होगा तो टू आ जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पर टू रख रहा हूँ एक्स की जगह पर तो वाई का भी जो वैल्यू है वो भी टू ही आ रहा है। तो ये हमारे ए बी सी का वैल्यू निकल गया। अब चाहो तो इसको कहाँ पर लिख दूँ मैं, नीचे ही में लिखता हूँ ना, यहाँ पर लिखता हूँ। ए का वैल्यू जीरो एंड सिक्स है, बी का वैल्यू हमारा वन एंड फोर है और सी का जो वैल्यू है वो टू एंड टू हो गया। अब ये पी क्यू आर का वैल्यू निकालता हूँ जिसको इसके नीचे लिख दूंगा। तो सेकेंड वाला इक्वेशन हमारे पास है six x plus three y equal to twenty. यहाँ से आप किसी के ऊपर ट्रांसफर करो आपका फ्रैक्शन बनेगा ही, तो मैं एक्स का ही वैल्यू निकाल देता हूँ डायरेक्ट। ये एक्स इक्वल टू हो जाएगा ट्वेंटी माइनस में थ्री वाई डिवाइड बाई में सिक्स। अब देखो अगर मैं जीरो रखता हूँ तो थ्री जीरो जो जीरो हो जाएगा, ट्वेंटी को फिर सिक्स से डिवाइड देना पड़ेगा जो कि पूरा पूरा डिवाइड नहीं होगा, तो जीरो नहीं रखते हैं। अगर मैं वन रखता हूँ तो थ्री वन जा थ्री हो जाएगा, फिर ट्वेंटी में से थ्री को माइनस करेंगे तो सेवनटीन आएगा, अरे बाप रे ये भी डिवाइड नहीं हो रहा है। अगर मैं टू रखता हूँ तो थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, ट्वेंटी में से सिक्स माइनस होगा तो मेरा कितना आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा, वो भी सिक्स से डिवाइड नहीं हो रहा है, कुछ तो गड़बड़ है दया। अगर मैं थ्री रखता हूँ तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, ट्वेंटी में से नाइन माइनस हुआ तो इलेवन बाई सिक्स, ये भी नहीं हो रहा है, वाह वाह वाह। फोर रख रहा हूँ तो मेरा हो जा रहा है कितना भैया, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ट्वेंटी में से ट्वेल्व माइनस होगा तो एट होगा, वो भी डिवाइड नहीं होगा। मुझे लगता है क्वेश्चन ही गलत लिख लिया हूँ, एक बार चेक करना पड़ेगा। चलो आगे बढ़ते हैं। फाइव रखता हूँ तो फिफ्टीन हो जाएगा, ना ना प्लस वाले से तो काम ना बन रहा है, माइनस वाले में चला जाए क्या, चलो ठीक है माइनस वाले में देखता हूँ। अगर मैं माइनस वन रखता हूँ तो ये मेरा हो जाएगा थ्री वन जा थ्री है ना, और माइनस और माइनस प्लस का थ्री हो जाएगा। हाँ बिल्कुल रख सकते हैं। देखो अगर y इक्वल टू माइनस का वन रख रहा हूँ तो x इक्वल टू हो जाएगा ट्वेंटी माइनस में थ्री मल्टीप्लाई माइनस में वन डिवाइड बाई में सिक्स, तो माइनस माइनस मेरा प्लस हो जाएगा। अरे यार लेकिन कहाँ, ये तो फिर ट्वेंटी थ्री बन जाएगा, ना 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 ये भी नहीं होगा, गलत है। ये हमारा जो एग्जाम हमने किया, ये इस मेथड को बोला ही जाता है ट्रायल एंड एरर मेथड। आप ट्राई कीजिए, आपकी गलती होगी फिर आप दूसरे में जाइएगा। अगर टू रखता हूँ तो थ्री टू या सिक्स हो जाएगा, फिर ट्वेंटी और सिक्स मेरा हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, वो भी सिक्स से डिवाइड नहीं होगा भाई, ये किससे डिवाइड होगा तो। तो मैंने यहाँ पर भी वीडियो को पॉज करके बहुत सारे दिमाग लगाया कि मैं इसमें कौन सा ऐसा नंबर लूँ जिससे आपको काम आसान हो जाए, तो ऐसा कोई भी नंबर नहीं आ रहा। इसका मतलब कि हमें इसे फ्रैक्शन में ही सॉल्व करना पड़ेगा, जो हम लोग चाहते नहीं थे। शुरू से लेकर के ट्वेंटी सेवन तक के क्वेश्चन में हमने एक बार फ्रैक्शन सॉल्व नहीं किया, लेकिन अब मजबूरी करना पड़ेगा। लेकिन आप टेंशन मत लो, एग्जाम में इस टाइप से क्वेश्चन नहीं आता जहाँ पर आपको फ्रैक्शन सॉल्व करना पड़े और टाइम एक्स्ट्रा लग जाए ग्राफ पेपर में प्लॉट करने पर। फ्रैक्शन आने से दिक्कत यही है कि आप उसको ग्राफ पेपर में जब प्लॉट करोगे ना तो थोड़ा दिक्कत होगा। जैसे हमारा होल नंबर आता है तो फटाफट हम लोग को दिख जाता है, फ्रैक्शन में ये छोटे छोटे जो बॉक्स है ना उनको गिनना पड़ता है। तो कोई बात नहीं, जब करना ही है तो हम लोग कर लेंगे। आइए हम लोग जल्दी से इसमें फिर स्टार्टिंग से नॉर्मली नंबर लेते हैं, जब फ्रैक्शन ही सॉल्व करना है तो नॉर्मल नंबर ले लो। जैसे कि मान लो मैं वाई का वैल्यू अगर जीरो लेता हूँ, ठीक है, तो ये मेरा ट्वेंटी बाई सिक्स हो जाएगा, है ना। वाई का वैल्यू अगर जीरो लूँगा तो ट्वेंटी बाई सिक्स आ जाएगा। इसको हम लोग टू से कट कर सकते हैं, टू का टेबल टेन टाइम पढ़ेंगे, टू का टेबल थ्री टाइम पढ़ेंगे। तो y का वैल्यू अगर जीरो लिया तो x का वैल्यू टेन बाई थ्री आ गया, तो यहाँ पर आप लोग टेन बाई थ्री लिखोगे इस तरीके से, दिख रहा है ना अच्छे से। उस तरीके से और भी कुछ लेते हैं, अगर वन लेता हूँ यहाँ पर मैं तो थ्री वन जा थ्री हो जाएगा, ट्वेंटी में से थ्री माइनस होगा तो सेवनटीन आ जाएगा, वो एकदम भी कट नहीं हो रहा है, सेवनटीन बाई सिक्स एकदम नहीं कट हो रहा है, थोड़ा मोड़ा ऐसा लेंगे जो फ्रैक्शन में है लेकिन थोड़ा कट हो, जैसे ये कट हुआ था। अगर मैं फोर लेता हूँ तो ट्वेंटी में से मेरा यहाँ पर नहीं नहीं सॉरी यहाँ पर अगर मैं थ्री लेता हूँ पहले तो थ्री थ्री से नाइन हो जाएगा तो वो इलेवन आएगा, कट नहीं होगा। फोर लेता हूँ अगर मैं तो ये ट्वेल्व हो जाएगा ना, तो ट्वेंटी में से अगर ट्वेल्व माइनस होगा तो आएगा एट, और एट बाई सिक्स इक्वल टू हो जाएगा मेरा टू फोर जा एट होता है और टू थ्री जा सिक्स, फोर बाई थ्री आ जाएगा। अगर मैं यहाँ पर फोर ले रहा हूँ वाई का वैल्यू तो मेरा फोर बाई थ्री आ रहा है, तो वही करते हैं फोर एंड फोर बाई थ्री लिखता हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर फाइव लेता हूँ तो मेरा फिफ्टीन हो जाएगा, ट्वेंटी में से फिफ्टीन माइनस होगा तो मज़ा नहीं आएगा। अगर मैं वाई का वैल्यू सिक्स लेता हूँ ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, माइनस में आ जाते हैं हम लोग, फालतू में उधर नहीं बढ़ते हैं। अगर मैं माइनस का वन लेता हूँ तो माइनस थ्री और मैं प्लस थ्री हो जाएगा तो प्लस का ट्वेंटी थ्री होगा, नहीं बनेगा काम। अगर मैं माइनस का टू लेता हूँ तो थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, हाँ वो काम बन सकता है। देखो अगर मैं यहाँ पर लेता हूँ y इक्वल टू कितना, माइनस का थ्री बोला ना मैंने भी, माइनस टू बोला, माइनस का टू बोला, हाँ माइनस टू था, तो x इक्वल टू हो जाएगा हमारा ट्वेंटी माइनस में थ्री मल्टीप्लाई माइनस का टू डिवाइड बाई में सिक्स, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ट्वेंटी प्लस सिक्स हो जाएगा, थ्री टू जा, और नीचे में सिक्स, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स बाई सिक्स, ये हमारा टू से कट होगा, टू का टेबल थर्टीन टाइम पे और टू का टेबल थ्री टाइम पे, तो थर्टीन बाई थ्री आ गया। तो यहाँ पर हमने कब जब माइनस टू लिया वाई की वैल्यू तो एक्स की वैल्यू थर्टीन बाई में थ्री आ गई। चलिए तो जल्दी से हम लोग पहले तो इसको प्लॉट कर लेते हैं फटाफट एकदम, उसके बाद इसको मैं आराम से आपको समझाऊंगा कि इस टाइप से जब आ जाता है तो उसको कैसे प्लॉट किया जाता है। तो देखो यहाँ पर हमने ग्राफ पेपर ले लिया है, इसमें मैंने देखा कि वाई में मैक्सिमम सिक्स गया है ना, इसीलिए मैंने इसमें थोड़ा सा लंबा चौड़ा बनाया है, सिक्स सेवन तक ले गया मैंने पॉइंट्स को पॉजिटिव वाले में। तो हम लोग सबसे पहले इसी को प्लॉट करेंगे ए बी सी को। ए में हमारे पास जीरो एंड सिक्स है तो एक्स के लिए जीरो यहाँ पर रहेगा और वाई के लिए सिक्स यहाँ पर रहेगा। ये वाला जो पॉइंट होगा ये मेरा कहलाएगा जीरो एंड सिक्स जो कि ए के लिए है। बी में हमारे पास कितना है तो वन एंड फोर है, एक्स के लिए वन यहाँ पर और वाई के लिए फोर यहाँ पर। ये पॉइंट मेरा वन एंड फोर कहलाएगा जो कि बी के लिए हो गया। सी हमारे पास टू एंड टू है तो एक्स के लिए टू यहाँ पर और वाई के लिए टू यहाँ पर, ये पॉइंट हमारा टू एंड टू हो जाएगा जो कि सी के लिए है। अब इसको तो हम लोग बनाते हैं, लाइन आसानी से बन जाएगा ये वाला। एक सेकेंड मेरा स्केल उठ जा भाई। ये ऐसे हम लोग पॉइंट्स को मिला करके लाइन्स को थोड़ा लंबा ही कर देंगे ताकि हमारा लाइन जो है अच्छे से दिखने लगे, ठीक है। अब हम लोग आते हैं मेन इन वाले में, इसका नाम पी रख दो आप लोग, फिर टेन बाई थ्री एंड जीरो रख दो। क्यू जो है हमारे पास वो फोर बाई थ्री एंड फोर है, और जो हमारे पास आर है वो है थर्टीन बाई टू और माइनस का टू। तो टेन बाई थ्री हमारा कहाँ पर आएगा, पहले तो वाई के लिए जीरो है तो यहीं पर हम लोग का जीरो यहीं पर रहता है, नहीं हमको ऊपर जाना है नहीं नीचे जाना है, बस हमको एक्स वाले एक्सिस में घूमना है जो कि टेन बाई थ्री है। तो इसको आपको सॉल्व करने का सबसे सिंपल तरीका है, आप क्या करो इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो। तो मैंने यहाँ पर कन्वर्ट कर दिया है, मैंने आपको कन्वर्ट करने का ट्रिक भी सिखाया है क्लास सेवन एट में कि सिंपली आपको डिवाइड दे देना है। जैसे टेन बाई थ्री है तो टेन को थ्री से डिवाइड दोगे तो आपका थ्री रिमाइंडर वन बचेगा और यहाँ क्वोशेंट हमारा थ्री आ जाएगा। अब आप इसको अगर मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने में कंफ्यूज होते हो तो मैंने आपको एक ट्रिक बताया था एंटी क्लॉकवाइज घुमाने का, यानी कि सारे नंबर्स को आप ऐसे उल्टा घुमा दो इस तरीके से। तो हमारा जो वन है वो नीचे से ऊपर जा रहा है तो ऊपर में वन लिख दो, ये थ्री राइट से लेफ्ट में आ रहा है तो इधर थ्री लिख दो, ये थ्री ऊपर से नीचे आ रहा है तो नीचे लिख दो। तो three and one by three जो होगा ना वो टेन बाई थ्री का आंसर होगा। अब ऐसे लिखने से फ़ायदा क्या है, ऐसे लिखने से फ़ायदा ये है कि हमको ये एक आइडिया लग जाएगा कि टेन बाई थ्री कहाँ पर आएगा, थ्री के थोड़ा सा आगे आएगा, यानी थ्री आएगा और उसके बाद वन बाई थ्री हमको और लेना है। तो देखो थ्री हमारा यहाँ पर हो जाएगा और वन बाई थ्री जो होगा हमारा अप्रॉक्स यहाँ पर आएगा। तो ये वाला जो पॉइंट है इसको आप लोग समझ जाओ कि ये हमारा आ, आ, क्या बोलते हैं एक्स के लिए टेन बाई थ्री है और वाई के लिए जीरो है, जिसका नाम पी हो जाएगा इस तरीके से। समझ में आया? बस ध्यान आपको ये रखना है ना कि अगर पॉइंट थोड़ा सा आगे पीछे हो जाता है तो टीचर उतना ज़्यादा चेक नहीं करेंगे कि एकदम चश्मा लगा करके कि एकदम थोड़ा सा आगे पीछे बच्चे ने गलती से कर दिया, क्योंकि आप डॉट बनाओगे तो उसी में थोड़ा आगे पीछे दिखने लगता है वो। लेकिन लाइन हमारे पैरेलल होने चाहिए, बस यही ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर हमको पैरेलल लाइन ही बनाना है। ओके, उसके बाद हमारा अगला वाला जो है वो फोर बाई थ्री है, फोर बाई थ्री को मिक्स फ्रैक्शन कन्वर्ट करोगे तो one and one by three हो जाएगा। तो हमारा वाई में कितना है, फोर है और एक्स में फोर बाई थ्री है। तो फोर बाई थ्री हमारा कितने में आ रहा है, one and one by three में आ रहा है। तो यहाँ पर अप्रॉक्स मेरा one and one by three हो जाएगा इस वाले जगह पर, और वाई के लिए फोर है तो वाई के लिए फोर हमारा यहाँ पर है। तो ये वाला जो पॉइंट होगा ये मेरा हो जाएगा फोर बाई थ्री एक्स के लिए और वाई के लिए फोर, जिसका नाम हमने क्यू रखा था। इस तरीके से यहाँ पर ये पॉइंट बना दो। फिर हमारा आर में जो है वो हमारा माइनस टू है एक्स के लिए, तो एक्स के लिए माइनस टू हमारा कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आ जाएगा एक्स के लिए माइनस टू, सॉरी एक्स के लिए माइनस टू बोल रहा हूँ यार, एक्स के लिए तो थर्टीन बाई टू है, तो थर्टीन बाई टू को जब कट करोगे या फिर डिवाइड दोगे तो सिक्स एंड हाफ आ जाएगा। तो एक्स के लिए सिक्स एंड हाफ कहाँ पर आएगा, एक्स के लिए सिक्स एंड हाफ यहाँ पर आना चाहिए, ठीक है, ये वाला सिक्स और सेवन के बीच में सिक्स एंड हाफ आएगा। ओके, उसके बाद अब वाई के लिए कितना है भैया, तो वाई के लिए हमारे पास है माइनस का टू, तो इसी के सीधाई में हम लोग माइनस का टू में आ जाएंगे नीचे में, तो यहाँ पर हमारे पास माइनस का टू कहाँ पर है, ये रहा, तो ये हमारा इस पॉइंट में आएगा। लेकिन कुछ गड़बड़ लग रहा है मुझे दया, यहाँ पर गड़बड़ ये लग रहा है कि फिर ये जो मेरी लाइन है ना ऐसे सीधा नहीं जाएगी, टेढ़ा जाएगी, मेरा पैरेलल ऐसे बनना चाहिए था। तो सिक्स एंड हाफ जो एक्स के लिए आ रहा है वो थोड़ा गलत लग रहा है मुझे, मैं एक बार इसको चेक कर लेता हूँ, रुको। हाँ तो गड़बड़ ये है भैया कि यहाँ पर हमारा थर्टीन बाई थ्री आया था और उसको मैंने गलती से थर्टीन बाई टू लिख दिया। तो ये जो बड़े बड़े क्वेश्चन में छोटी छोटी गलतियाँ होती है ना, इसके वजह से टाइम बर्बाद होता है। तो थर्टीन बाई टू को अगर आप कन्वर्ट करोगे तो हम लोग को थर्टीन को डिवाइड देना पड़ेगा, सॉरी थर्टीन बाई टू बोल रहा हूँ फिर से देखो ना, थर्टीन बाई थ्री है, तो ये हो जाएगा थ्री का टेबल में थ्री फोर या ट्वेल्व, वन बच जाएगा, इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमा दो तो वन ऊपर आ जाएगा, फोर इधर आ जाएगा और थ्री मेरा नीचे चला जाएगा, four and one by three आना चाहिए एक्स की वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम लोग four and one by three खोजेंगे तो कहाँ पर आएगा भैया, ये फोर हो गया और इसी के आसपास हमारा वन बाई थ्री आएगा, यानी ये जो जगह है ना यहाँ पर हमारा four and one by three आ गया। और वाई के लिए माइनस टू है तो नीचे बढ़ जाओ, ये हमारा यहाँ पर आ गया वाई के लिए माइनस टू, फोर के बगल में यहाँ पर हमारा four and one by three था और वाई के लिए माइनस टू यहाँ पर है। तो इस वाले पॉइंट को नाम दे दो आप लोग थर्टीन बाई थ्री।
एंड वाई के लिए हमारा माइनस का टू, जिसका नाम हमने आर रखा था, पी क्यू आर, हाँ आर होगा लास्ट में। अब देखो हमारा जो लाइन है पैरेलल बन जाएगा। तो इस तरीके से आपको इनको सॉल्व करना है। तो फ्रैक्शन में दिक्कत नहीं है, फ्रैक्शन आप सॉल्व कर लोगे, लेकिन वही कि टाइम एक्स्ट्रा लगेगा और एग्जाम में हम लोग को टाइम बचाना है ना, इसलिए फ्रैक्शन वाले क्वेश्चन ना ही हम लोग टीचर और बच्चे को देते हैं और ना ही एग्जाम में पूछा जाता है। तो आप लोग टेंशन मत दीजिएगा, ये क्वेश्चन आएगा नहीं, लेकिन सीख लिए तो बहुत अच्छी बात है। जाते जाते आपको ये फ्रैक्शन में चाह ही रहा था कि मैंने एक भी क्वेश्चन आपको फ्रैक्शन वाला सॉल्व करना नहीं सिखाया, तो एक आध क्वेश्चन मिल जाए और वो मुझे मिल गया यहाँ पर। तो आई होप आपको ये भी समझ में आ गया बहुत अच्छे से। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, जहाँ पर जो हमारा लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का ट्वेंटी नाइन वाला, उसे ही मैं आपको इसी तरीके से समझा दूंगा बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you for watching. अगर कुछ भी डाउट हो तो इंस्टाग्राम जिंदाबाद, टेलीग्राम जिंदाबाद, वहाँ पर आप मुझसे डाउट पूछ सकते हैं। Thank you once again.